Hare Krishna. तो दोस्तों आज हम लोग बनाने जा रहे हैं एक और वीडियो, ठीक है। क्योंकि आजकल लोग ये पुराणों का classification बता रहे हैं, ठीक है। इंटरनेट पे कुछ लोग पुराणों का classification बता रहे हैं हम लोग को, ठीक है। तो उनका कहना है, उनका उनका लॉजिक तो इतना फैंटास्टिक होता है ना कि आदमी हंसते हंसते मतलब खुश हो जाए, पागल हो जाए, ठीक है, कि वाह क्या लॉजिक लाया है बंदे ने, ठीक है। तो उनका कहना है कि जैसे कि पद्म पुराण, ठीक है, पद्म पुराण में दिया हुआ है सात्विक, राजसिक, तामसिक, ठीक है, ये आप लोग सब तो जानते ही हो, ठीक है। और उसका लॉजिक है, देखो आप वेबसाइट देख लो, ये आंसरिंग ISKCON है, ठीक है। तो ऐसे ही मतलब कुछ लोग बना रहे थे वेबसाइट, तो उनका अब सहारा लिया जा रहा है, ठीक है। तो सहारा लिया जा रहा है कि अब इसका हम लोग ISKCON का खंडन करेंगे, पुराण के classification को गलत बताएंगे, ठीक है, गलत बताना चाहेंगे वो लोग। तो यहाँ पर देखो लॉजिक क्या है मतलब हमारे पद्म पुराण का, ठीक है। In the Purans in the mode of goodness the focus is the glories of Lord Hari, ठीक है। जो लॉर्ड हरि में होगा वो फोकस होगा मतलब गुडनेस में, ठीक है। जो Brahmā जी का होगा वो होगा पैशन में, और भगव और जो शिव जी का होगा वो होगा इग्नोरेंस में, ठीक है, जो ग्लोरीफाई करेगा। अब उनका कहना है कि स्कंद पुराण में भी एक ऐसा classification है, ठीक है। स्कंद पुराण में भी ऐसा एक classification है जहाँ पर the ten Shaiva Purana are sattvic in nature, ठीक है, सात्विक इन नेचर बताया गया है। फोर वैष्णव पुराण को तमस का बताया गया है, और ऐसे ही मतलब classification किया गया है। और फिर उन्होंने बताया कि चूंकि ये शैव पुराण जो है ये शैव शैव को ग्लोरीफाई कर रहे हैं और वैष्णव पुराण वैष्णव को ग्लोरीफाई कर रहे हैं, तो मतलब ये classification गलत हो गया, ठीक है। ये classification गलत हो गया कि क्यों सब अपना अपना ग्लोरीफाई कर रहे हैं, तो इन इन्होंने अपने अथॉरिटी पर, ठीक है, इन्होंने अपने अथॉरिटी पर ऐसा बोला हुआ है, ऐसा तो है नहीं, पर इन्होंने अपना अथॉरिटी लगाया, ठीक है। वेदांत सूत्र में एक सूत्र आता है शास्त्र योनित्वात्, ठीक है, शास्त्र योनित्वात्, शास्त्र से ही हम जान सकते हैं ब्रह्म के बारे में, भगवान के बारे में। पर इन्हों इनका इनका आजकल का खुद का अथॉरिटी हो गया है, ये जो मन आएगा वो बोल देंगे और सोचेंगे कि इन्होंने इनके एक वीडियो पर ISKCON का खंडन हो गया, इन्होंने अकेले मतलब पूरा मानव इतिहास को हिला के रख दिया हुआ है, ठीक है। भाई थोड़ा आराम से रहो, ठीक है। एक तो आपकी आदत जो है आचार्यों को गाली देने की, वो तो जा नहीं रही है, ठीक। और मतलब देखिए गाली दूस, दू, दूसरे को भी आता है, दूसरे भी दे सकते हैं पर नहीं देते हैं, क्योंकि जानते हैं कि भाई एक तो आपका जो आर्गूमेंट है वो तो बच्चों वाला है, ठीक है, उस पर उस पर भी गाली गलौज कोई क्या करे, तो, तो कोई तुक नहीं बनता है ना। और उनका ये तर्क देखो क्या था, तर्क था कि ये 18.20 भगवत गीता, पहले तो उन्होंने भगवत गीता के अथॉरिटी को स्वीकार किया, ठीक है। तो ये इन, इनका सुविधा अनुसार होता है, कभी ये भगवत गीता की अथॉरिटी मानते हैं, कभी ये अवधूत गीता की, कभी अष्टावक्र गीता की, मतलब जिनको जैसा मतलब सुविधा हो अभी तत्काल अनुसार वैसा वो कर लेते हैं। अभी तो कुछ दिन पहले मैंने भगवत गीता से दिखाया आदि शंकराचार्य जी क्या मान रहे थे, तो उ, उ, वो तो माने नहीं वो, और गाली दे रहे। पहले तो यहाँ पर देखो लॉजिक क्या दिया उन्होंने कि that by which one sees the one indestructible reality in all beings, not separate in all the in all the separate beings known to that knowledge to be sattvic, ठीक है। तो जहाँ पर एक ही रियलिटी दिख रही है उसको सात्विक मानना चाहिए। तो इन्होंने इसका कंक्लूजन निकाल लिया कि अद्वैत है, ठीक है, अद्वैत है सीधा, मतलब जो अद्वैत का समर्थन कर रहा है वो हमारा होगा सात्विक, और जो नहीं हो रहा है वो बाकी और राजसिक और तामसिक होगा, ठीक है, ये इनका कहना है। तो पहले तो ये जो पुराणों में दिया हुआ है उसको तो नकार रहे हैं, ठीक है, और फिर एक नया डेफिनेशन ये खुद ही स्थापित कर रहे हैं, एक नया डेफिनेशन ये लोग खुद स्थापित कर रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए। पहले मतलब देखिए यहाँ दो चीज़ हो रहा है, पहले तो जो डेफिनेशन दिया गया है पुराणों में उनको ये नकार रहे। देखिए स्कंद पुराण और पद्म पुराण जो भी है वो बाद में देखा जाएगा, ठीक है, बाद में हम लोग देख लेंगे। पर इनका क्या कहना है कि पहले जो डेफिनेशन दिया है उसको नकारो, फिर एक नया डेफिनेशन स्थापित करो, मतलब, और ये खुद को अथॉरिटी मान के ऐसा स्थापित करना चाहते हैं। तो ये मतलब ये हुआ ना कि मतलब हर मतलब ये खुद को आदि शंकराचार्य से ऊपर मान रहे हैं और बाकी आचार्यों से भी ऊपर मान रहे हैं, अपने आप को शास्त्रों से भी ऊपर मान रहे हैं, और खुद एक नया डेफिनेशन देना चाह रहे हैं। और उस पर भी 18.20 में इन्होंने कंक्लूजन निकाल लिया कि ये चूंकि वन अनडिवाइडेड करके दिया हुआ रियलिटी, तो ये मतलब क्या हो गया हमारा अद्वैत हो गया, पूरा पूरा का पूरा अद्वैत हो गया, समझे। अब तो पूरा भगवत गीता ही अद्वैत हो गई, विष्णु पुराण, श्रीमद् भागवत, सब सब कुछ अद्वैत, ठीक है, सब कुछ अद्वैत।
तो देखिए अब इसका जो है इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ। पहले तो मैं 18.20 इनको समझाता हूँ, फिर स्कंद पुराण में आऊँगा, ठीक है। पहले तो मैं 18.20 इनको समझाता हूँ। वैसे 18.20 को समझाने के लिए पहले भगवत गीता का 13 चैप्टर समझना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी, ठीक है। यहाँ पर चैप्टर का नाम है हमारा chapter 13, the nature, the enjoyer and the consciousness, ठीक है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर क्या बोला जा रहा है 13.23 में, Yet in this body there is another, a transcendental enjoyer, who is the Lord, the supreme proprietor, who exists as the overseer and the permitter, and who is known as the super soul, ठीक है। तो पहले यहाँ पर ट्रांसेंडेंटल एंजॉयर बताया गया है। इन बॉडी में दो है, दो है, द्वैत यहाँ पर है, ठीक है, लॉर्ड और एक जीवात्मा, दोनों का यहाँ बताया गया, उसका समर्थन किया गया है, ठीक है। यहाँ ये दोनों प्रेजेंट है बॉडी में, कोई एक बस प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। अब यहाँ देखो 13.25 में डैट सुपर सोल, जैसे मैंने आपको प-, प-, पिछले वीडियो में बताया था ब्रह्म आत्मा पर और ब्रह्म परमात्मा भगवान, ठीक है, वो मैं लिंक डाल दूंगा, आप अब फिर से देख लेना अगर नहीं देखा हो तो। तो बताया था कि 3 स्टेज ऑफ गॉड रियलाइजेशन है, ठीक है, 3 स्टेज है भाई। अचिंत्य भेद भेद फिलॉसफी है हम लोग की, गौड़िया वैष्णव की। जो तुम वीडियो पे गौड़िया वैष्णव गौड़िया वैष्णव को गाली देते रहते हो ना, पहले फिलॉसफी जानो उनका, ठीक है, उसके बाद आके गाली दो। तुम्हारे गाली दे देने से कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। यहाँ क्या लिखा हुआ है, that super soul is perceived by some through meditation. देखो बाय सम मेडिटेशन, कोई ध्यान लगाते हैं, by some through the cultivation of knowledge, ठीक है, and by others through working without fruitive desire. कोई कर्म करते हैं, कोई ज्ञान से मार्ग से जाते हैं, कोई ध्यान मार्ग से जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर 26 में बोला गया कि को, कोई बस सुन के ही करने लगते हैं प्रार्थना। और यहाँ पर देखो, जो आप 18.20 पर जजमेंट पास कर रहे थे ना, उसका देखो पहले तो पहले भगवत गीता ना शुरू से पढ़ा करो। 13.28 पे क्या लिखा हुआ है, one who sees the super soul accompanying the individual soul in all bodies, ठीक है, and who understand that neither the soul nor the super soul is ever destroyed actually sees. यहाँ समझ गए ना, यहाँ पर दो का आइडेंटिटी नित्य बताया गया, एक तो सोल और सुपर सोल का, ठीक है। यहाँ पूरा का पूरा द्वैत है, ठीक है, पूरा का पूरा द्वैत है, दोनों का आइडेंटिटी को नित्य बताया गया है, सिर्फ ब्राह्मण के आइडेंटिटी को नित्य नहीं बताया गया है, ठीक है।
उपनिषदों का भी स्टेटमेंट है, नित्यो नित्यानाम सुना है ना। यहाँ पर दोनों का, दोनों का ये, ये बताया गया है, आइडेंटिटी परमानेंट बताया गया है, किसी एक का नहीं बताया गया है। और यहाँ देख लो 13.28 Sankaracharya जी का भी यही मानना है। यहाँ देखो Parmeshwaran the supreme lord, the lord who is supreme as compared with the body, unmanifest and individual soul, existing having his presence. यहाँ पे इंडिविजुअल सोल सुपर सोल दोनों को बताया गया है। तो यहाँ पर डायरेक्ट बताया गया है कि भाई सोल और सुपर सोल दोनों का एग्जिस्टेंस रहेगा। मतलब मुक्त अवस्था उसको कहेंगे, सात्विक नॉलेज उसको कहेंगे कि आदमी देख पाता है कि भाई सबके बॉडी में एक ही आत्मा है और, और परमात्मा है, सबके बॉडी में परमात्मा है, सब कनेक्टेड है, कोई अलग-अलग नहीं है, सब बॉडी नहीं है, सब सोल है और हर सोल के साथ एक सुपर सोल है, ठीक है। ये सब ये देख पाता है कोई सात्विक अगर नॉलेज उसको कहते हैं। पहले 13 चैप्टर पढ़ के आओ, उसके बाद 18 पर जाके कमेंट्री करो, ठीक है। और तुम तो कर नहीं रही हो, तुम तो कर नहीं रहे हो, एक वेबसाइट के ऊपर देख के और बता रहे हो। अब यही रह गया ना कोरा जैसा, तुम यहाँ पर वेबसाइट वेबसाइट खेलोगे बैठ के। और जो तुम ये काम करना चाह रहे हो ना भाई, ये हम लोग करके बैठ चुके हैं, अभी तुम नए खिलाड़ी हो इस फील्ड पे, समझ रहे हो ना। एक तो गाली देना बंद करो, एक बार बार एक तुमको बोला जा रहा है एक बात नहीं समझोगे तो तुम एक्सपेक्ट मत करो तुम्हारे हर वीडियो को कोई जवाब देगा बैठ के, क्योंकि तुम्हें तमीज ही नहीं है बोलने का। अब इन, अब तो इनका खंडन तो हो गया 13 वाला, जो ये अद्वैत अद्वैत हर जगह बताते रहते हैं। अब स्कंद पुराण का करते हैं, ठीक है। स्कंद पुराण का कहना था कि कहाँ गया वो, हाँ, स्कंद पुराण का कहना था, जैसे पद्म पुराण तो कह रहा है कि जो भगवान हरि का गुणगान गाता है वो सात्विक है, Brahmā जी का जो गाता है वो राजसिक है, और रुद्र जी का और भगवान शिव का जो गाता है वो तामसिक है, ठीक है। तो यहाँ पर और यहाँ पर अपना स्कंद पुराण का लॉजिक था कि the 10 Shaiva Purana are sattvic in nature, the 4 Vaishnava Purana are tamas in nature, ठीक है, ये इसका लॉजिक है। तो भाई अगर स्कंद पुराण कोट कर रहे हो ना, तो स्कंद पुराण पूरा पढ़ो पहले, ठीक है। और ये, ये, ये तो, ये तो ऑथेंटिक श्लोक है नहीं, जो तुमने लिंक प्रोवाइड किया है ना स्कंद पुराण पढ़ने के लिए, उसमें तो ये श्लोक पाया ही नहीं जा रहा है, ठीक है। तो तुम्हारे ऑथर ने कहाँ से लाया एक वही जाने, और अगर लाया भी है और अगर ऑथेंटिक भी है, चलो मान भी ले ऑथेंटिक है, चलो वैसे तो है नहीं, मान भी लेते हैं ऑथेंटिक है, ये देखो, ये तुम्हारा स्कंद पुराण, ठीक है, चैप्टर 2, ये देख लो तुम। यहाँ देखो 87 श्लोक देखो, उपपुराणा एक्सटेंट एंड कंटेंट्स, ठीक है। यहाँ 87 श्लोक देखो, in the sattvic kalpas the greatness of Hari is supreme, they know that the greatness of Brahma regains supreme in the rajas kalpas. 88 में क्या लिखा हुआ है, similarly the greatness of Shiva is to be found in the tamas kalpas. Skanda Purana भाई खुद कह रही है कि सात्विक कल्प में हरि सुप्रीम होता है, ठीक है, ये खुद ही कह रही है। तो भाई स्कंद, या तो स्कंद पुराण खुद को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, नहीं तो तुम, तुम ही अपने इमेजिनेटिव कंक्लूजन निकाल रहे हो, समझ रहे हो ना, तुम खुद ही निकाल रहे हो। और कल्प क्या होता है वो तो मैं बाद में बत-, बताऊंगा किसी दिन, अभी उसकी ज़रूरत भी नहीं है। और यहाँ देख लो, ये भी उसी का है, स्कंद पुराण का ही है, chapter 95। In Vedas, in Puranas, in Ramayana and in Bharata, Bharat मतलब Mahabharata, Hari alone and no one else comes in the beginning, middle and the end. हो गया तुम्हारा सारा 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 गेम हो गया ना तुम्हारा, खत्म। इन वेदा, इन पुराण, तुम क्या बोले थे वेद में गणेश अथर्वशीर्ष है, रुद्रम, रु, रु, भगवान रुद्र का ग्लोरिफिकेशन है भाई, तो यहाँ क्या लिखा हुआ है, in Veda, in Purana, in Ramayana and in Bharata, Mahabharata, Hari alone and no one else comes in the beginning, middle and the end. हो गया ना भाई, खत्म तुम्हारा सात्विक और ये तामसिक पुराण का क्लासिफिकेशन हो गया। तो भाई या तो तुम्हारा तामसिक पुराण तुम्हारा खुद ही तुमको कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, या तुम उ-, उल्टा सीधा कंक्लूजन निकाल रहे हो, समझ रहे हो ना, समझा करो थोड़ा। और जो तुम बोल रहे हो ना श्रीमद् भागवत में भगवान शिव का ग्लोरिफिकेशन, लाओ किसी दिन तुम लाओ वीडियो उसका, उसका तो ऐसा मैं खंडन करूंगा ना कि तुम्हारी छोड़ो, तो बता रहे हो ना ये करोगे विष्णु पुराण, भाई लेके आओ ना तुम, किसी दिन लेके आओ, तुमको बताता हूँ। जो तुम उल्टा सीधा आचार्य को गाली देने का ठेका लेके रखे हो ना, अब्राहिमिक अब्राहिमिक, भाई तुम क्या हो, पहले खुद शास्त्र पढ़ते हो तुम ठीक से, खुद को पता है स्क्रिप्चर क्या होता है, पहले पता करके आओ, समझ रहे हो ना। कुछ का कुछ वेबसाइट दिखा के कुछ का कुछ कंक्लूजन, ऐसे तो भाई हम कल को वेबसाइट बनाए हम बोल दे भाई यहाँ ये लिखा है यहाँ वो लिखा हुआ है। पहले तो तुम Sankaracharya को मानते थे, आज बोल रहे हो कि तुम किसी भी संप्रदाय के नहीं हो। अभी Sankaracharya का दिखाया था ना तुमको भगवत गीता, भाई दिखाया था ना तुमको, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर? Those who worship the lesser god such as Vasus, Rudra, Aditya etcetera. ठीक है, तो भाई Sankaracharya तो खुद ही ये नहीं करते समर्थन, तुम थोपना चाह रहे हो कि भाई भगवत गीता है तो भाई उन्होंने ऐसे बोल दिया, उन्होंने ऐसे बोल दिया भगवत गीता है तो देवी भागवत होता तो कुछ और होता। भाई देवी भागवत तो खुद सपोर्ट करती है Classification, ठीक है, उसका भी श्लोक अगर डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और भी कुछ श्लोक चाहिए ना आदि Sankaracharya का और भी डालूंगा, ठीक है। अभी तो तुम देखो, और तुम जो अभी तो तुम्हारा कोई संप्रदाय बचा नहीं है, तुम खुद ही एक्सेप्ट कर रहे हो। जब मन करता है अभिनव गुप्ता का, के, अ, ये काश, ए, काश्मीरी शैविज्म, अब भाई तुम शैविज्म के कहाँ से प्रचारक हो गए, तुम सक्ताज के कहाँ से प्रचारक हो गए भाई? मानो ना तुम किस संप्रदाय के हो, पहले तो संप्रदाय बताओ ना। जब मन करेगा तुम आदि Sankaracharya को बताओगे, जब मन करेगा शैविज्म को बताओगे, जब मन करेगा तुम सक्ता बताओगे, तो कुछ भी बोल देना है, बस वैष्णविज्म को काटना है तुमको। तो भाई एक तो तुम हो नहीं, पहले तो एक्सेप्ट करो ना, तुम तो तुम्हारा तो पूरा एक्सपोज किया है मैंने, तुम Sankaracharya के हो नहीं, ठीक है। झूठ का झूठ संप्रदाय बताते हो और बताते हो कि संप्रदाय बताना जरूरी नहीं भाई। श्वेताश्वतर उपनिषद पर उठाओ, उपनिषद उठाओ, मुंडक उपनिषद, और क्या लिखा हुआ है गुरु के बारे में वहां पर और संप्रदाय के बारे में, भगवत गीता का चौथा चैप्टर पढ़ के देखो, समझ रहे हो ना। कुछ भी मत बोलो कि गुरु का कोई और संप्रदाय का कोई जरूरत नहीं है। तो भाई जब जरूरत नहीं तो तुम किस आधार पर Sankaracharya Sankaracharya कर रहे थे अभी तक? जो वीडियो बना रखा है ISKCON को गाली देते हो Sankaracharya के दम पे, तो किस लिए बोले थे कि तुम Sankaracharya के हो? कहाँ गया तुम्हारा सारा घमंड, हो गया ना चकनाचूर। और तुम क्या बोलते हो महाभारत से लाओगे तुम शिव जी का ग्लोरिफिकेशन, तो भाई लाओ ना किसी दिन, तुमको ही बताते हैं हम भी। खत्म हो गया ना तुम्हारा स्कंद पुराण, स्कंद पुराण यहाँ कर रहे हो बैठ के। यहाँ देखो अब, अब देखो, अब तो आएगा मजा तुमको। अभी विष्णु सहस्त्रनाम भाष्य है ये Sankaracharya का, ठीक है, विष्णु सहस्त्रनाम भाष्य है।
देख लो विष्णु सहस्त्र नाम, ठीक है। बाद में मत बोलना कि भाई हम, हम, हम ही दिखा रहे कुछ भी। यहाँ क्या लिखा हुआ है? पांचवा, द इवॉल्वर ऑफ बींग्स, भूतकृति, ठीक है। He creates all beings assuming the quality of rajas in the form of Rinchi, Brahma, ठीक है, रजस Brahma. Bhutakriti also means that he destroys Kriti to destroy the beings bhutas in his tamas aspect as Rudra. तो ब्रह्म को रजस, इन्होंने ब्रह्मा जी को रजस खुद बोला है, शंकर, आदि शंकराचार्य ने, ठीक है, और रुद्र को तम, तामसिक बोला हुआ है, इंचार्ज, तामसिक नहीं, इंचार्ज ऑफ तामसिक, ठीक है। और ये क्या लिखा है सिक्स्थ में, he the sustainer of all beings भूताभृत, he supports और protects all beings in his sattvic aspect, ठीक है। तो भाई पर लो विष्णु सहस्त्र नाम का में खुलेआम लिखा हुआ है कि ब्रह्म ब्रह्मा जी राजसिक, रुद्र जी तामसिक और भगवान विष्णु खुद सात्विक, ठीक है। और भी एक, एक दो श्लोक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा तुम्हारे लिए, तुम्हारे आत्मा के चैन के लिए, ठीक है। तो या तो तुम खुद एक्सेप्ट करो कि अभी तक तो तुमने जो शंकराचार्य का अथॉरिटी माना वो झूठ था, सफ़ेद झूठ था, क्योंकि तुम तो अपने आचार्य को तो बचा नहीं पाए यहाँ पर खुलेआम, ठीक है। और सौंदर्य लहरी कह रहे हो ना, सदाशिव का ग्लोरिफिकेशन है वहाँ पर, भगवान कृष्ण से ऊपर नहीं है वो। और ब्रह्म संहिता का जो तुम बोल रहे हो ना भाई, उसका हर कंक्लूजन श्रीमद् भागवत से सपोर्टेड है। तुम्हारा, तुम्हारा जो तुम दिखा रहे हो ना कुछ भी, उसका दिखाओ ना कोई सात्विक पुराण जो इसका समर्थन करता हो। भगवान चैतन्य महाप्रभु ने खुद बोला हुआ है, ऑथेंटिक स्क्रिप्चर है वो, तुम्हारी क्या अथॉरिटी है? चैतन्य महाप्रभु का तो पूरा ये है स्क्रिप्चर में प्रूफ दिया है कि वो भगवान है। तुम्हारे, तुम्हारे कौन आचार्य बोल रहे हैं और तुम कौन होते हो बोलने वाले? क्या अथॉरिटी है तुम्हारी? भगवत गीता तो उल्टा सीधा दिखाते हो, आर्य शंकराचार्य का अथॉरिटी नहीं मानते हो। अगर वो बोल रहे हैं कि पांच, पांच देवताओं में सबसे ऊपर विष्णु, भगवान कृष्ण है, तो क्यों नहीं मान रहे हो तुम? क्या हो रहा तुमको मानने में? उपासना करना है करो ना, उपासना करने से कौन मना किया हुआ है? Classification of Purana इसलिए दिया हुआ है कि ता, तामसिक लोग रजस, रजस में आए फिर सात्विक में आए, कोई गलत नहीं है। और तुम जो दिखा रहे ना हरि का ये हो गया, भाई हरि का नहीं हुआ, हरि का पार्ट नहीं हो गया तामसिक, शुद्ध सत्व है वो, शुद्ध सत्व से भी ऊपर है, ट्रांसेंडेंटल है वो भगवान हरि। तो ये जो झू-, झूठ का जो तुमने ये करके रखा है ना व्यापार, मिल गया ना तुमको विष्णु सहस्त्रनाम भाष्य में, हो गया ना पर्दाफाश तुम्हारा। अब इसका तुम क्या करोगे? ब्रह्मा जी क्या है देख लो, राजसिक, रुद्र जी तामसिक, भगवान कृष्ण, भगवान विष्णु सात्विक।
भगवत गीता भाष्य से दिखाया, ब्रह्मसूत्र भाष्य से दिखाया, विष्णु सहस्त्रनाम भाष्य से दिखाया। तो कुछ नहीं मानना है तुमको, कुछ भी नहीं मानना, जो अपना कंक्लूजन तुमको लगे वो एक्सेप्ट करना है। और, और अपना को डिफेंड करने के लिए बस गाली देना है दूसरे संप्रदाय को, गौड़ीय वैष्णविज्म को। आज तुम भाई समझो, समझो, समझ रहे हो ना, ये जो तुम काम कर रहे हो ना, हम लोग बहुत पहले से करके बैठे हुए हैं, कोई तुम नए खिलाड़ी नहीं आए हो यहाँ पर। अगर नहीं आता है तो वीडियो बनाना छोड़ दो, उल्टा सीधा कुछ भी झूठ मत फैलाओ। क्लासिफिकेशन श्रीमद् भागवत बा-, विष्णु पुराण अद्वैत का समर्थन करता है, इसलिए वो सात्विक पुराण है। भाई जो वेबसाइट बनाया ना उस, उससे जाकर पढ़ो, इंटरनेट में आकर आपके मत पढ़ाओ, कुछ भी बोल दे रहा है वो। बस तुम्हारा सात्विक पुराण में जो तुम बोल रहे हो ना स्कंद पुराण, यहाँ खुद लिखा हुआ है, Veda Rama in Vedas in Ramayana Mahabharata Hari alone is Hari का ही ग्लोरीज है, खुद लिखा हुआ है। अब क्या बोलोगे, ये भी गलत है, स्कंद पुराण भी गलत है, अब तुम्हारा वेबसाइट भी गलत हो गया। थोड़ा संभल जाओ। और जो 18.20 के नाम पर तुम ये फैला रहे हो ना अ-, अद्वैत, भाई 13 चैप्टर पढ़ लो। और जो वीडियो बनाए थे ना ब्रह्म परमात्मा भगवान, उसका तो मैंने किया ही हुआ है, वो भी देख लो। तो एक्सपेक्ट मेरा हर, हर वीडियो में तुमको हर चीज़ हम शुरू से नहीं बताने वाले हैं, और शुरू से हर चीज़ का खंड नहीं बताया जाएगा। अगर तुम ऐसे ही गाली देते रहे तो भाई जान लो तुम्हारा कोई वीडियो नहीं देखने वाले ना जवाब देने वाले हैं, समझ रहे हो ना? क्योंकि तुम्हारा तो जो जितना था सारा पोल खोल चुका है मैंने। तो भक्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो, और आपको जो भी महत्वपूर्ण सजेशन लगे आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। और हाँ भाई, आदि Sankaracharya जी ने, आदि Sankaracharya नहीं, Sankaracharya जी ने Govardhan Matt के, उन्होंने Classification ऑफ माना हुआ है पुराण का, ठीक है, उसका भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा नीचे, ठीक है। घबराओ मत, तुम, तुम, तुम Sankaracharya को पार कर चुके हो भाई, तुम अलग संप्रदाय को हो चुके हो, मान लो, अगला यूट्यूब वीडियो में बोल देना, समझ रहे हो ना? इतना आसान नहीं है वैष्णविज्म को उड़ा देना भाई। तुम, तुम्हारे जैसे ना अच्छे अच्छा आके चले गए, किसी को कुछ नहीं हुआ। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो सारे भक्तों। तो मैं अपने जुबान को यहीं लगाम देता हूँ, और ये वीडियो थोड़ा शॉर्ट ही रखने का मैंने कोशिश किया है। तो कृपया हम लोग स-, हम, आप लोग सब भक्ति पर ध्यान दें। जय श्री prabhupada. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna.